नमस्कार MV health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। दोस्तों, विटामिन बी कई प्रकार के होते हैं और इनकी उचित मात्रा आपके शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है। विटामिन बी तो खास तौर पर आपके शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। विटामिन बी 12 आपके शरीर के लिए काफी अच्छा होता है और यह अन्य विटामिन बी से अलग भी होता है। सबसे महत्वपूर्ण अंतर यह है कि अन्य प्रकार की विटामिन बी आपके शरीर में स्टोर नहीं होते हैं, लेकिन विटामिन बी 12 आपके शरीर में मौजूद होता है। हालांकि यह एक तरह का विटामिन बी ही है। यह पानी में घुलनशील होता है। अगर आपके शरीर में विटामिन बी 12 की मात्रा बढ़ जाती है तो यह पानी में घुलकर पेशाब के रास्ते बाहर निकल आती है। इसका मतलब यह है कि शरीर में विटामिन बी 12 की अधिकतम होने के संभावना बहुत कम होती है, लेकिन आपके शरीर में इसकी कमी अवश्य हो सकती है। शरीर में विटामिन बी 12 की कमी होने से आपको एनीमिया हो सकता है या फिर आपकी तंत्रिकाओं में खतरा बढ़ सकता है। तो दोस्तों, आज हम विटामिन बी 12 के बारे में ही अच्छे तरीके से जानेंगे। सबसे पहले यह जान लेते हैं कि विटामिन बी 12 हमारे शरीर के किस प्रकार से महत्वपूर्ण है। विटामिन बी 12 हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं को निर्माणित करना जरूरी होता है। इसके कारण शरीर में रक्त की कमी यानी कि एनीमिया हो सकता है। विटामिन बी 12 शरीर में तंत्रिका प्रणाली यानी कि नर्वस सिस्टम को अच्छा बनाए रखता है। इसकी कमी से मस्तिष्क यानी कि ब्रेन डैमेज भी हो सकता है। यदि आप एसिडिटी से पीड़ित रहते हैं और इसके लिए आप बाहर से दवाई लेते हैं तो आप में विटामिन बी 12 की कमी की संभावनाएं अति हो सकती हैं। जो लोग केवल कम मात्रा में दूध से बने पदार्थों का सेवन करते हैं उनमें भी विटामिन बी 12 की कमी होने की संभावनाएं बनी रहती हैं, तो भी b12 की कमी आ जाती है। जब शरीर में विटामिन बी 12 की कमी आती है तो शरीर में कई सारे लक्षण देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि कमजोरी यानी कि थक जाना, आलस, कमजोर पाचन शक्ति होना, हाथ पैर में झुनझुनी का होना या फिर कान में आवाज आना या फिर घंटियां बजना, धड़कन तेज होना, मुंह में छाले होना या फिर याददाश्त का कम होना, आंखों में कमजोरी, अनेक ऐसे रोग हो सकते हैं। अगर आपके अंदर विटामिन बी 12 की कमी हो जाए तो हम इसे अपने आहार और अपनी डाइट को ठीक करके भी दूर कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं विटामिन बी 12 की कमी को दूर करने के लिए कुछ उपायों के बारे में। विटामिन बी 12 की कमी होने पर व्यक्ति को इंजेक्शन के जरिए विटामिन बी 12 की डोज दी जाती है, जिससे कि उसकी कमी को पूरा किया जा सकता है। विटामिन बी की कमी ना होने पर डॉक्टर आपको विटामिन बी 12 के कुछ सप्लीमेंट्स की गोलियां देने का सुझाव करते हैं, इससे भी यह दूर हो जाता है। इसके अलावा अपने आहार में कुछ बदलाव करके भी इस कमी को दूर कर सकते हैं, जैसे कि शाकाहारी होने पर कम से कम दूध से बने उत्पाद या 1 से 2 ग्लास दूध हमें आवश्यक पीना चाहिए।
मांसाहारी होने पर सप्ताह में कम से कम दो बार कलेजी और मीट इत्यादि का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, विटामिन बी 12 की कमी आपको जलन भी दे सकती है। तो दोस्तों, यदि आपको कुछ ऐसे लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो जल्द ही उपचार कराएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नई वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें और मेरे इस वीडियो को लाइक अवश्य करें।